नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और आज की इस एपिसोड में डिस्कस करेंगे अडानी समूह के अडानी विलमार स्टॉक के बारे में, जो लगभग तीन परसेंट के गिरावट पे है। और ये बहुत बड़ी गिरावट नहीं है क्योंकि पूरा इंडाइसेस भी दिखेंगे तो यहाँ बड़ी गिरावट के साथ Nifty more than one percent, BSE fifty indices है वो भी one percent, four percent small cap, उसके बाद से जो मिड कैप है वो थ्री परसेंट। तो पूरे बाजार में ही सेंटीमेंट वीक रहा है, जिसके कारण आपको जो है इंडियन इंडाइसेस के निगेटिव के कारण आपको AWL में भी गिरावट दिखी। अब आगे के ट्रेंड और न्यूज को समझे, इससे पहले प्रीमियम टेलीग्राम को ज्वाइन करें और डिस्क्रिप्शन के लिंक से Account Opening करेंगे। यहाँ टेक्निकल ट्रेंड बिल्कुल आपको निगेटिव दिखेगा, लेकिन वॉल्यूम देखें तो वॉल्यूम आज जो है वीकली वॉल्यूम के आसपास का वॉल्यूम देखने को मिला और चूंकि सेंटीमेंट वीक है जिसके कारण ये गिरावट रही। मुझे लगता है चूंकि ये ऑलरेडी हाई से 60% वीक है तो ये एक बाइंग जोन हो सकता है। अगर आप लॉन्ग टर्म होल्डर हैं तो 290 के एसएल को लगा करके ये जोन एक अपॉर्चुनिटी होगा, ये एक डिमांड जोन पे है। मैंने पहले भी कहा था कि अगर आप शॉर्ट टर्म ट्रेडर हैं तो AWL को इग्नोर करेंगे, फिर आप वेट करेंगे 410 के लेवल का ब्रेकआउट का या फिर 290 के जोन का, जहां आप स्मॉल एसएल के साथ ट्रेड कर सकते हैं। ये एक ऐसा जोन है जहां favourable risk reward for short term trader नहीं दिखता है, तो अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं तभी बने रहें, तभी आप इस स्टॉक को फ्रेश बाइंग करें, अन्यथा शॉर्ट टर्म ट्रेडर बिल्कुल इग्नोर करेंगे। आरएसआई ओवरसोल्ड के टेरिटरी के आसपास है, यहां देखेंगे आरएसआई ओवरसोल्ड के आसपास है, इस समय सपोर्ट के आसपास ट्रेड कर रहा है। ये एक डिमांड जोन बनेगा इन्वेस्टर के लिए, ट्रेडर के लिए, या तो यहां से या फिर इस जोन पे, इस जगह पे ट्रेडर बिल्कुल इग्नोर करेंगे। और ट्रेडिंग में हमने कहा भी है कि जब ये 50 डे मूविंग एवरेज के नीचे हो तो बिल्कुल इग्नोर करेंगे।